Pakistan में 9 मार्च को भारत की सुपरसोनिक क्रूज missile गिरने के बाद से इसकी चर्चा थम नहीं रही है। इस बात को लेकर मीडिया रिपोर्ट में अलग अलग दावे किए जा रहे हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि जो missile Pakistan में 124 किलोमीटर अंदर उसके शहर मियां चन्नू के पास गिरी, वो एक brahmoss missile थी। दावा किया गया है कि Pakistan भी इस बात का जवाब देने की तैयारी में था। अब चर्चा में एक और बात जुड़ गई है, वो है reverse engineering. इस बात की चर्चा इसलिए भी हो रही है क्योंकि Pakistan और चीन किसी भी चीज़ का क्लोन बनाने में हमेशा माहिर रहते हैं। तो जानते हैं कि reverse engineering क्या है और इसकी चर्चा क्यों हो रही है और ये क्या Pakistan पहले भी इस तरीके से missile तैयार कर चुका है या नहीं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Pakistan में जो missile गिरी है उस पर कई विशेषज्ञों ने चिंता जाहिर की है और उनका कहना है कि Pakistan missile के मलबे को इकट्ठा करके उसे तैयार करने का तरीका समझा जा सकता है और भारत की भी यही चिंता है। reverse engineering को आसान भाषा में समझे तो किसी चीज़ के बनाने के तरीके को समझना है। missile के संदर्भ में समझे तो Pakistan इसके मलबे को इकट्ठा करके उसकी नकल कर सकता है। पाक विशेषज्ञ missile के बारे में कई अहम जानकारी हासिल कर सकते हैं और ऐसे ही न्यू missile तैयार कर सकते हैं और उसका इस्तेमाल हमला करने में भी किया जा सकता है। इसे ही reverse engineering कहते हैं। दुनिया भर में इसकी चर्चा इसलिए हो रही है क्योंकि चीन और Pakistan डुप्लीकेट चीज़ें बनाने में माहिर है, इसलिए कहीं reverse engineering के जरिए ये देश missile का दूसरा रूप ना तैयार कर ले। चिंता की सबसे बड़ी वजह यह है कि Pakistan पहले भी reverse engineering की मदद से अमेरिकी missile का डुप्लीकेट तैयार कर चुका है। Pakistan ने reverse engineering के जरिए ही अपनी पहली क्रूज missile बाबर को तैयार किया था। इसका खुलासा Pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने किए थे। 1998 में आतंकी संगठन अलकायदा ने केन्या और तंजानिया में अमेरिका दूतावासों पर हमले किए थे। इसके जवाब में अमेरिका ने अफगानिस्तान के अलकायदा के ठिकानों पर क्रूज missile से हमला किया था। हमले के दौरान एक missile गलती से Pakistan के बलूचिस्तान में गिरी थी। इसके मलबे की मदद से Pakistan ने अपनी पहली missile बाबर तैयार की थी। इतना ही नहीं, 2005 में Pakistan ने इसका परीक्षण भी किया था। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि reverse engineering क्या है और इसकी चर्चा क्यों हो रहा है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तब तक के लिए आप सभी को मेरे तरफ से जय हिंद।